इस यह से MTS online tutorial में आपका स्वाकत है मैं हूं मनीश चलिए सुरू करते हैं आज का सेशन Windows 10 Quick Access Session में आज आप पढ़ेंगे How to use Quick Access in File Explorer यानी File Explorer में Quick Access का उप्यों कैसे करें How to add और remove a folder in Quick Access Quick Access में एक folder कैसे जोड़े या हटाएं अभी मैं आपको File Explorer के Quick Access के बारे में सिखला रहा हूं जब हम work करते हैं तो बहुत सारे File folders बनाते हैं इन File folders में कुछ ऐसा folder होता है जिसको हमें बार बार open करने की जरूरत होता है हम लोग उस folder को open करने के लिए उस location में बार बार जाते हैं जिससे हमारा समय परबात होता है आज मैं आपको यहीं बताने वाला हूं कि Quick Access के द्वारा कैसे इसे जल्दिबाजी में shortcut तरीका से किया जा सकता है आप Quick Access में उन सभी folder को pin यानि add कर सकते हैं जिससे आपको हमेशा open करना पड़ता है आईए देखते हैं कैसे सबसे पहले आप task बार में जाएए यहाँ देखिए file explorer का icon दिख रहा है आप इसे क्लिक किजे इसे देखिए यह file explorer का window है आप यहाँ देख रहे हैं सबसे पहला option Quick Access दिया हुआ है इसको expand या collapse करने के लिए यहाँ पे button दिया हुआ है अभी यह expand mode में है यानि कि पूरी item यहाँ पे दिख रहा है अगर आप इसे collapse करना चाते हैं यानि कि इसमें दिये गए item को छिपाना चाते हैं तो आप इस button पे click किजे अब देखिए इसमें जितने भी items था वो सब hide हो गया है आप फिर से इस पे click किजे देखिए quick access में कौन कौन से item पहले से मोजूद है जैसे desktop, downloads, documents, picture और यह folder यहाँ देखिए सभी में 3 icon लगा हुआ है यानि कि इसको पहले से add किया हुआ है यह सारे item हमेशा quick access में available रहेगा यह automatic यहाँ से खतम नहीं होगा अब माल लीजे कोई folder है जिसे आप अक्सर open करते हैं उस location या drive पर जाकर के open करते हैं जहाँ पे आपने उसको इस store किया है अगर आप चाहें तो उस folder को यहीं पे यानि quick access में pin कर सकते हैं यानि कि add कर सकते हैं चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इस काम को यहाँ देखिए this PC दिया हुआ है आप इस पे click किजे अब आपके computer में जितने भी drives और devices हैं उन सभी का यहाँ पे list खुल गया आप इसमें से किसी भी drive में चले जाएए जिसमें आपका folder है माल लिजे कि हम c drive में जाना चाहते हैं तो इस पे double click किजे अब c drive के जितने भी folders files हैं उसका list यहाँ पर दिख रहा है आप जिस folder को pin करना चाहते हैं quick access के अंदर उस folder पे click किजे माल लिजे कि हम इस mts folder को pin करना चाहते हैं तो हम mts folder पे click किए अब यहाँ toolbar में देखिए एक command दिया गया है pin to quick access हम इस पे click करेंगे यहाँ देखिए quick access में आपका folder यानि mts पीन हो चुका है अब आप इस नए add किये हुए folder पे click किजे और यहाँ देखिए इसके सारे items यानि कि इस folder में मौझूद फोल्डर या file वो यहाँ पर show कर रहा है आएए आपको हम quick access में किसी folder को add यानि pin करने का दूसरा तरीका बताते हैं आप फिर इस PC पे click किजे फिर किसी drive में जाएए जिस folder को quick access में add करना है यानि pin करना है उस पे आप right click किजे फिर देखिए यहाँ पे एक option आगया pin to quick access आप यहाँ click कर दीजे अब आप quick access के list में देखिए आपने जो अभी new item add किया है वो यहाँ पे show कर रहा है एक बार आप फाइल explorer window को close कर दीजे और फिर हम लोग open करके देखेंगे क्या quick access में add किया गया item अपने आप हड़ जाता है या इसी में store रहता है तो हम file explorer के close button पे click कर रहे हैं हम फिर से task bar में जाकर file explorer को open कर रहे हैं अब देखिए quick access में जो जो item को मैंने pin यानि कि add किया था वो सारे आइटम यानि वो सारे folder यहां पे मौझूद है माल लिजिए कि आप इसमें pin किये गए item को अब आप हटाना चाहते हैं यानि कि unpin करना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे तो आप जिस folder को unpin करना चाहते हैं उस पे आप right click किजे और फिर इस list पे रखिए unpin from quick access दिया हुआ है आप इस पे click किजे या देखिए quick access से आपने जिस folder को unpin किया है वह folder अब हट चुका है अब आप file explorer के close button पे click कर दीजे windows 10 quick access session में आज आपने पढ़ा how to use quick access in file explorer यानि file explorer में quick access का उप्यों कैसे करें how to add और remove a folder in quick access यानि quick access में एक folder कैसे जोड़े या हटाएं अब हमें आसा है कि आपको windows 10 का quick access समझ में आ गया होगा अगर आप इस चैनल में नया है तो आप चैनल को सब्क्राइब कर बेल बटन प्रेस कर ले ताकि हमारा नया नया अटिसूरियल वीडियो आपको मिन्ते रहे